अक्सर खेलकूद करते टाइम, शैतानियाँ करते टाइम क्या होता है कि हमें चोट लग जाती है और फिर कभी-कभी वहाँ से ब्लड भी आ जाता है और इस ब्लड को देख के हम बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और अलग-अलग तरीके अपनाने लगते हैं ताकि ये ब्लड बहने से रुक जाए। पर क्या कभी आपने गौर से इस बात को सोचा है कि ये ह्यूमन ब्लड रेड कलर का ही क्यों होता है और आखिर ये ब्लड इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? सोचो सोचो, कहीं इसका आंसर ये तो नहीं कि रेड कलर अट्रैक्टिव होता है? तो तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आपकी साइंस में तो ऐसा कोई भी रीज़न नहीं दिया गया है। तो मैं आपको बता दूं, ये ब्लड का रेड कलर होता है आरबीसीज की वजह से। इसी की वजह से जो हमारा ब्लड होता है वो रेड कलर का हो पाता है। अब हमें ये जानना है कि ये आरबीसीज आई कहाँ से हैं और इनका फंक्शन क्या है। इसके लिए हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि ब्लड के फंक्शंस क्या हैं। ब्लड जो है हमारी बॉडी तक ऑक्सीजन एंड बाकी सारे न्यूट्रिएंट्स पहुंचाता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी जो है अपने सारे फंक्शंस प्रॉपरली ऑन टाइम कर पाती है। इसकी ही वजह से हमारे tissues and organs on time work कर पाते हैं। हमारे लंग्स, डाइजेस्टिव सिस्टम, हार्ट और इन सब जगह पर ऑक्सीजन ऑन टाइम पहुंचती है, जिसकी वजह से सारे प्रोसेसेस ठीक से हो पाते हैं and CO2 as a waste product release कर दी जाती है। उसके बाद हमें ये जानना है कि जो ये ब्लड होता है यही हमारे हार्ट से पंप होके ऑक्सीजन एंड वेरियस हार्मोन्स हमारी बॉडी में सर्कुलेट करवाता है। ब्लड जो है वो ब्लड सेल्स एंड प्लाज्मा से बनता है। अब हम जानेंगे थ्री टाइप्स की ब्लड सेल्स जो होती हैं आरबीसीज, जिन्हें हम बोलते हैं Red Blood Cells, डब्ल्यूबीसीज जिन्हें हम बोलते हैं white blood cells and last होती हैं प्लेटलेट्स। अब हम जानेंगे Red Blood Cells के बारे में। Red Blood Cells यानी आरबीसीज को इरिथ्रोसाइट्स भी कहा जाता है एंड ये मोस्ट कॉमन ब्लड सेल्स होती है और इरिथ्रोसाइट्स ब्लड वॉल्यूम का 40 टू 45% कवर करती हैं। तो आइए जानते हैं 20 to 30 trillion red blood cells present होती हैं एक एडल्ट ह्यूमन बीइंग में। अब देखते हैं हर सेकंड कितनी आरबीसीज बनती रहती हैं, तो 2 टू 3 मिलियन आरबीसीज हर सेकंड बनती रहती हैं। तो फिर एक दिन में कितनी बनती हैं? एक दिन में 200 बिलियन से भी ज़्यादा आरबीसीज प्रोड्यूस होती हैं। नाउ अब जानते हैं इनका डायमीटर कितना होता है। 6 माइक्रोमीटर्स का इनका डायमीटर होता है। अब हम जानते हैं Red Blood Cells प्रोड्यूस कहाँ होती हैं, तो ये बोन मैरो में प्रोड्यूस होती हैं। उसके बाद जब ये फुल्ली मैच्योर हो जाती हैं तो ये हमारी ब्लड स्ट्रीम में ही मिक्सड अप हो जाती हैं। इस प्रोसेस में 7 दिन लगते हैं। This process take 7 days. RBC के मैच्योरेशन में 7 दिन लगते हैं and this process, the formation of RBCs is known as erythropoiesis. अब नाउ मोस्ट इंटरेस्टिंग बात कि आरबीसीज के पास तो भाई न्यूक्लियस ही नहीं होता। न्यूक्लियस क्यों नहीं होता? ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट कर सकें अपने साथ, और इसी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हो पाती है। लंग से पूरी बॉडी में ऑक्सीजन की मेन डिलीवरी भी यहीं से कराई जाती है।
और फिर हमारी बॉडी के टिश्यूज इसी ऑक्सीजन से एनर्जी प्रोडक्शन करते हैं। ऑक्सीजन यूटिलाइजेशन के बाद CO2 as a waste product release कर दी जाती है। देखा जाए तो आरबीसी तो भाई बहुत ही अमेजिंग काम करती हैं। सो नाउ अब हमें ये जानना है कि आरबीसीज का कलर रेड कैसे होता है। It is possible due to the presence of haemoglobin. Haemoglobin ही होता है जिसकी वजह से हमारे ब्लड को रेड कलर मिलता है। हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन के साथ बाइंड अप होता है एंड देन हमारी पूरी बॉडी में ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट कराता है। तो आइए जानते हैं इतना सारा काम करने वाली इन आरबीसीज का लाइफ स्पैन कितना होता है। आरबीसीज का लाइफ स्पैन सिर्फ और सिर्फ 120 डेज का ही होता है। आफ्टर 120 डेज ये जो आरबीसीज होती हैं ये हमारी ब्लड स्ट्रीम से अलग कर दी जाती हैं। एंड देन ये जो आरबीसीज होती हैं ना, ये बाद में हमारे लिवर और स्प्लीन में जाके डिस्ट्रॉय हो जाती हैं, इसलिए स्प्लीन को ग्रेवयार्ड भी कहा गया है आरबीसीज का। सो नाउ अब हम जानेंगे कि कितने आरबीसीज प्रेजेंट होते हैं मेल, फीमेल एंड चिल्ड्रंस में। तो आइए जानते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि चिल्ड्रंस में पर माइक्रोलीटर ब्लड में 4 टू 5.5 मिलियन आरबीसीज प्रेजेंट होते हैं and in females per microlitre blood में 4.2 टू 5.4 मिलियन Red Blood Cells present होती हैं। एंड मेल्स में ये आरबीसी काउंट हो जाता है पर माइक्रोलीटर ब्लड में 4.7 to 6.1 million. So I hope you like my video. Comment section में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching my video. If you like my video, please like, share and subscribe my channel. Thank you very much.